तो देखे आज हम जीरो नंबर गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाएंगे पूरी कम्प्रीट ड्रेस बनाएंगे हमने जीरो नंबर गोपाल जी के लिए धागे में चोली बनाई है दो धागे में अलग अलग बनाई है इसका वीडियो अपलोड हो चुका है लेकिन वूल में नह बना सकते हैं जो भी नंबर्स ने बनाना चाहें इसमें भी बना सकते हैं तो चलो चोली से स्टार्ट करेंगे और कम्प्लिट ड्रेस बनाएंगे तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि मैं जब भी नई या वीडियो डालती हूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा दिखे पास से इस तरह से हमने नोट बना ली दिखे फीट से इसे करके नोट बना लेंगे और अब हम चेन बनाना स्टार्ट करेंगे ग्यारा नंबर का क्रोश्या है और फोर प्लाय हमारी भूल है तो इसे हम चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और बारा बारा चेन बनाने के बाद हमें तीन चेन स्किप करनी है देखे तीन चेन स्किप करके चोथी वाली चेन में हम डबल क्रोश्या बनाएंगे इस तरह से और फिर से सेम चेन में डबल क्रोश्या एक ही चेन में हमने दो डबल क्रोश्या बनाया तो नेक्स्ट में भी हम इसी तरह से करेंगे हर एक चेन में दो-दो बार डबल क्रोशा बनाएंगे इस तरह से देखे हर एक चेन में दो-दो बार डबल क्रोशा और पहली रो में हमारे पास तीन की चेन को साथ में गिन करके 19 डबल क्रोशे आने चाहिए शुरू में जो हमने तीन की चेन बनाई थी दिखिए ए वाली इसे भी साथ में गिनके हमारे पास 19 टबल प्रोश्य आने चाहिए हर एक चेन में दो दो बार और इतना सा हमारा रहे चाहिए तब इस थागे को हम इस साइड में मोड करके इसको साथ ले लेंगे ताकि हमें इसकी अलग से नोट ना लगानी पड़े इस तरह से थागे को मोड देंगे और अब क्रोश्या करते वक्त साथ ले लेंगे इस तरह से तो हर एक चेन में दो दो बार बना लीजिए तो दिखिए आखरी चेन तक हमने दो दो बार बना लिया है और अब हम एक्स्टर धागा जो था इसे हम काठ देंगे, और अब हम यहां से टॉन लेना है, एक, दो, और तीन चेन ले करके टॉन ले लेगे, आदर द्यएँ, जहाँ पर हमने तीन चेन ली हैं, इसी के अनदर हम एक बार डबल ट्रूशा बनाएंगे, और फिट से एक और एक next में दो तो टोटल हमारे चार हो गए है तीन की chain को साथ में गिन करके चार हो गए है सेम chain में बनाया यहाँ पर और अब हम यहाँ पर तीन chain skip करेंगे बाजू के लिए एक दो और तीन और चोथी वाली chain में डाल करके डबल क्रूश्या बनाएंगे एक दो तीन चार चार और ये पाँच आगे के हमने पाँच बनाएं फिर से तीन स्किप्ट करेंगे एक, दो, और तीन और चोथी वाली में डाल करके डबल क्रूश्या और यहाँ पर फिर से चार बार बनाना है, जैसे हमने उस साइड बनाया था और देखे, हम इतनी चोली बना करके गोपाल जी को आपको पहना करके भी दिखाएंगे ताकि आपको पता चले कि कितनी अच्छी फिटिंग आती है गोपाल जी को आखरी वाली चैन में भी हमें एक बार बनाना है तब हमारा यहाँ पर चार होगा देखे और अब हम इस थागे को लंबा खिंच करके इस तरह से चोली को इससे कर देंगे और अब हम गोपाल जी को पहना करके दिखेंगे इस फ्रेस को निकाल देंगे हम बड़े आसानी से इसको पहनाया जा सकता है और निकाला भी जा सकता है देखे इतनी चोली बना करके आप गोपाल जी को हमेशा पेहना करके देखी लीजिए किसी भी नमबर से बनाते है देखे कितनी अच्छे से गोपाल जी को फिटिंग आ गई इसके बाद और एक रोग बनेगी लेकिन इतनी बना करके हमने पेहना करके देख लिया तो अच्छे से काना जी को आ जाएगी देखे इस रेस को निकालने के बाद इस तरह की दिखती है हमने इसके बाद और एक रो बनाई है हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रूश्या एक, दू, और ती और हमारे पांस देखे पांच यहाँ पर है चार यहाँ पर है नो, दस, ग्यारा, बारा और तेरा तोटल अब हमारे पांस तेरा डबल क्रूश्य है तो तेरा के उपर हमारे तेरा बन जाएंगे अब हमें कहें पर भी दो नहीं बनाने है तेरा के उपर हमारे तेरा आने चाहिए देखे इस तरह से बनेगा आब हर एक के उपर एक एक बार आप गिन करके बनाए तो 13 के उपर 13 हो जाएंगे तो दिखें 13 के उपर 13 हमने बना दिये अब हम चोली को चोइंट कर देंगे यहां से तो इस साइड हमारे तीन की चेन थी देखें यहां पर एक दो और तीन तो तीसरी जो पहली चेन है इसके अंदर हम डाल करके स्लिप स्टीच से चोइंट कर देंगे ऐसे और अब हम नेक्स्ट वाले के अंदर स्लिप स्टीच करेंगे फिट से नेक्स्ट वाले के अंदर फिट से नेक्स्ट वाले बाजू के साइड हम चले जाएंग स्लिप स्टीच करते हुए, देखिए, और एक बार बना लेंगे, स्लिप स्टीच, और अब हम यहां से खेरा बनाना स्टार्ट करना है और खेरा हम थोड़ा-सा चोटा वाला ख्रोशा कर अब नेक्स्ट में फिर से दो बार हमारी तेरा चैन थी तो तेरा में हमें हर एक चैन में दो दो बार बना लेना है यह हमारी पहली रो है खेरे की तो हर एक चैन में दो दो बार देखे इस तरह और आगे हमने स्लिप स्ट्रिच बनाया है इसमें हम किस तरह से करेंगे वह भी एक, दू, तीन, चार, चार चैन में हमने बनाया, गिन करके बनाएंगे ताकि यह हमारा कौम्या ज्यादा ना हो, यह पांचवी चैन है, और यह छठी वाली चैन, साद्वी, और यह आठ, नोवी चैन, एक, दस्वी, यहाँ पर बीच में ही ले लेंगे, और देखे, स्लिप स्टिच जो हमने बनाया था, इसके अंदर इस तरह से डालेंगे, जो हमने स्लिप स्टिच किया था, इसी के अंदर हम डालेंगे, नीचे वाली चैन नहीं लेंगे, इस तरह से, ऐसे, जो स्लिप स्टिच हमने बनाए थी, इसी के अंदर इसी को उठा करके ह हम दो दो बार डबल क्रूश बना लेंगे इस तरह से तो राउंड कंप्लिट हो गया और अब हम यहाँ पर तीसरी वाली चेन के अंदर स्क्रीप स्क्रीच से चोहिट कर देंगे इस तरह से तो राउंड कंप्लिट हो गया अब हमारा दूसरा राउंड स्टार्ट होगा आप गिन लीजे, तेरा बार दो दो आये हैं हमारे एक, दो और तीन सेम प्लेस पर हम इसी के अंदर हमने दो बार बनाया अभी हमें दूसरे राउंड में भी हर एक चेन में दो दो बार बनाना है, देखे दो तीन जगा हम किसी भी तरह से तीन जगा पर एक एक बनायेंगे क्योंकि हमारी जो एक पैटन है देखे हर एक में दो दो बनाना पड़ेगा क्योंकि बहुत छोटा रो है तो इसमें खीचा वाएगा, अगर आप एक में दो और एक में एक बनायेंगे तो देखिए हमने इसमें भी हर एक में दो दो बनाए है और जो हमारी एक pattern है इसके लिए हमें 8 चाहिए double crochet तो इसके मुताबित हमें इसको गुना करके हमारे पास जो ए6 pattern आई है तो देखिए एक pattern में हमें 8 चाहिए तो यह हमारी 6 pattern बनी है देखिए पास से सोरी दूर से 6 पेटन बनी है तो हमारे पास 48 यहाँ पर आखरी राउंड में यह जो एलो थे इसमें 48 डबल क्रोशे थे तो हमारा की कियावन बनता था तो हमने 3 कम कर दिये क्योंकि 3 हमने इसलिए कम किये हमारा जो यह 8 से बनता था तो हमारे मैं 48 यह था तो हमने 3 कम कर दिये 3 जगा हमने एक एक बना लिया था दो दो की जगा तो इस तरह से हमने एक अगर आपकी साथ पैटन बनती है आपकी हेरा बड़ा बना रहे है तो आपका छपन आना चाहिए 56 तो इस तरह से आपको इसको एक्जेस्ट करना पड़ेगा अगर आपकी 8 पैटन आती है तो आपको 66 डबल ट्रोशे चाहिए 64 तो इस तरह से आपको एक्जेस्ट करना पड़ क्फाइए देखे अरजगे दो बनाया है लेकिन तीन जगा में जेखे एक बार यहाँ पर एक बनाया है पर परूंधे नीक स्टप ऑफने आखरी में यहां पर दो जगे पर हमने एक एक बनाया है तो इस तरह से हमने तीन कम कर 54 आ आए है आखरी राउंड में तो यह हम दो दो बनाते हैं लेकिन बीच बीच में तीन जग़ पर हमें एक ही बनाना है तो हमारे पास 48 डेबल क्रोशे आ जाएंगे तो दिखे हमारा दूसरा राउंड कंप्लीट हो गया है और यहां पर हम तीन की चेन को हमने एक दूर तीन तीस करना है तो अब हम इस थागे को पिछे की और नॉट लगा देंगे तो दिखे अब हमारी यह जो ग्रीन वाली है वो रो बनेगी इसकी जगा हम यहां पर रेड डालेंगे तो यहां से हमने देखिए थागे को काटा था तो वहीं से ही हम स्ट्राट करेंगे यह हमारी पहली चैन है यहां पर हमने जोइट किया था तो यह भी एक हमारी चैन ही है तीन की चैन के उपर हमने स्लीप स्ट्रीच बनाया था तो इस तरह इसी में से ही स्टार्ट कर देंगे यहां पर से एसे एक चैन बनाई इसी के अंदर एक बाल सिंगल क्रोश्या कर दें एक किया नेक्स्ट चैन में दो बनाया और फिर से नेक्स्ट में तीसरा तीन चैन में हमने एक एक किया अब चोथी वाली चैन में भी एक बार करेंगे और इसके उपर अब हमें चार चेन लेनी है एक, दो, तीन और चार चार चेन लेगर के चोथी वाली के उपर हमने चार चेन बनाई देखे और अब हमें यह जोर सिंगल क्रोशा था इसी के यह दो लूप उठा करके इसके उपर सिंगल क्रोशा बना देना है चार चेन को इसी के उपर जोईट कर देना है और अब हम फिर से नेक्स्ट वाली चेन में से फिर से सिंगल क्रोश्वा बनाना start कर देंगे 1 नेक्स्ट में 2 सेम चेन में कहीं पर भी नहीं बनाया है फिर से नेक्स्ट में 3 4 5 6 7 आठ और ये आठ आठ पे सिंगल क्रोशे के उपर हमें फिर से एक दो तीन और चार चेन बनानी है और फिर से इसी तरह से करना है देखिए दो लूग उठा करके इसी के उपर हम सिंगल क्रोश्या बना देंगे और फिर से हम नेक्स वाली चेन में सिंगल क्रोश्या बनाएंग फिर से आठ लेकर के, सोरी, साथ लेकर के आठवी के उपर इसी तरह से चैन बना देंगे हम. तो दिखिए, यहां तक हमने बना लिया, अब हमारे यहां पर हमने तीन बनाये थे, तो यहां पर हमारे चार चैन बाग दिये, तो इसमें चार हम बना लेंगे. तो बीच में हमारे साथ हो गए आठवी के उपर तो हमने ये वाली पेटन बना दी थी तो एक बनाया है दूसरा तीसरा और ये चोथा तो ये चार हमारे बन गए अब हम पहले वाले के उपर स्लिप स्टीच से चोइट कर देंगे इससे करके और अब हम एक चेंड लेकरके धागे को काट देंगे यहां पर नीचे हम धागे की नौट लगा देंगे तो दिखिए छे पेटनमारी बन करके रेडी हो गए अब हम यहां पर जो इसमें फ्लावर है वह हम येज़ा डालेंगे तो अब हम यहां से एलो धागा स्टार्ट करेंगे और यहां पर देखे हमारे साथ साथ है बीच में से तो यहां से गिनेंगे जो हमारा पहला है तो इसमें हम गिन करके बीच में जो हमारा आता है एक दो तीन और चार चोथा हमारा बीच में आता है तो इसके अंदर डाल करके हमें स्टा च मुझाट करना है, है सिफागे को एक चेंन लीज, इसी के अंदर एक बार सिंगल क्रोश्या किया तो अब हमें एक e », दो और तीन चेंन बनानी है तीन चेंन बना करके, लूप लेकर के इसके अंदर देखे यहाँ पर हमने जो 4-4 चेंन बनाइी थी इसके अन्दर डाल करके डबल ट्रोशा करेंगे, लेकिन complete नहीं करेंगे, फिर से loop लिया, इस तरह से बनाया, दो थागे आगे के, निकाल दिये, फिर से loop लिया, आगे के दो थागे, निकाल दिये, इस सरह से हमें 3 बार करना है, चार धागे हो जाए तब हम चारों को एक साथ निकाल देंगे इस तरह से फिर से एक दो और तीन चेन बनाएंगे और फिर से सेम तरीके से करेंगे इसके अंदर दूसरी बार आगे के दो धागे निकाल देंगे फिर से आगे के दो धागे निकाल देंगे तीसरी बार भी इसी तरह से चारों को एक साथ निकाल देंगे फिर से एक दो और तीन चेन लेंगे और फिर से इसी तरह से सेम तरीके से बनाएंगे एक दो और ये तीन इसे चारों को एक साथ निकाल देंगे और फिर से यहां पर तीन चेन ले करके एक दो और तीन देखिए फ्लावर बन गया कि छोथा वाला एक दो तीन और चार्ण इसी के अंदर फिर से इस तरह का फ्लावर बना देंगे, जैसे अंदर उससाइट बनाया सेम, आगे के दो निकाल देंगे, फिर से इसी तरह से, चारो को एक साथ निकाल दिया, फिर एक दो और तीन फिर से एक बार दूसरी बार और तीसरी बार चारो को एक साथ निकाल देंगे फिर से एक दो और तीन चेर फिर से एक बार दो बार और तीन बार फिर से चारो को एक साथ निकाल देंगे और फिर से एक दो और तीन चेर ले करके यहाँ पर एक दो तीन और चार चोथे वाले के अंदर सिंगल क्रूश याँ तो इसी तरह से हमारे फ्लावर बनते जाएंगे और छे फ्लावर अमारे बनेंगे तो दिखें फ्लावर कंप्लेट हो गया आखरी बार हम एक दो और तीन चेर बना करके जो पहला सिंगल क्रूश चा किया था इसके अंदर स्लिप स्टीच करके धागे को काट देंगे अब हमें यहाँ से फिर से रेड धागा जोइट करना है यहाँ से हम ट्रेड धागा जोइट करेंगे इस अगे को स्टाथ ले लेंगे तो यहीं पर से ही हम स्टाट कर देंगे एक बार किया हम सिंगल क्रूश चा करना है अब हमें दो औरे तीन तीन बार सिंगल क्रूश चा किया अब हम अगले वाले लूप के अंदर आ गए देखे अगले वाला जोचेन का लूप था इसने दो तीन और यह चार इसमें हमें चार बार करना है नीचे हमने तीन बार गिया अब हम इस एक्स्ट्रा धागे को काट देंगे या तो नीचे की और नौट लगा देंगे और अब हमें यहाँ पर देखे यह जो फ्लावर बनता है उपर यह बनाना है तो इसके लिए हमें यह हमने चार बना लिया फिर इसके बाद एक, दो और तीन चेन बनाएंगे और इसी के दो लूप उठा करके यहाँ पर सिंगल क्रूश्या बना देंगे फिर से एक, दो और तीन चेन बनाएंगे और इसी के दो लूप यहाँ से उठाएंगे देखे इस तरह से और फिर से सिंगल क्रूश्या बना देंगे और फिर से, एक, दो और तीन चेन बनाएंगे, और फिर से, इसी के दो लुप उठा करके, सिंगल क्रूशा बना देंगे, और यहां पर, दिखे, जो पहला था, पहला सिंगल क्रूशा, इसके उपर फिर से, सिंगल क्रूशा बना देंगे, इस तरह से जोइट कर देंगे, और फिर से यहाँ पर चार बार सिंगल पूर्षा बना देंगे एक दो तीन और चार और फिर से इस वाली साइड में तीन बार बना देंगे एक दो और तीन अब हम एक्स्ट्रा धागे को काट देंगे तीन बार बनाया फिर से इस वाले साइड में तीन बार बना देंगे एक दो और तीन और फिर अगली वाली के उपर चार बार बनाएंगे एक दो तीन और चार देखें चार बार बनाने के बाद फिर से हम फ्लावर बना देंगे एक बार एक दो और तीन चेंड लेंगे और इसी के उपर देखें इसी के उपर जो दो धागे दिखाए देते हैं इसके उपर हम सिंगल क्रूशा बना देंगे फिर से एक दो और तीन चेंड लेंगे और फिर से इन दो धागों को उठा करके सिंगल क्रूशा बना देंगे फिर से एक दो और तीन फिर से इन दो धागों को उठा करके सिंगल क्रूशा बना देंगे तो तीन बार हो गया इसके बाद जो पहला वाला सिंगल क्रोशा है फिर से इसके दो धागे इस तरह से उठा करके इसके उपर सिंगल क्रोशा कर देंगे ऐसे और फिर यहाँ पर चार बार सिंगल क्रोशा बना देंगे तो इसी तरह से इस राउंड को कंप्लिट कर दीजे तीन बार हो गया, यह चार बार, यहाँ पर हमें तीन तीन बार करना है, दो और यह तीन, तो दिखिए, फ्लावर इस तरह से हो जाएगा, तो दिखिए, राउंड कंप्लिट हो गया, अब हमने जो यहाँ पर पहला सिंगल टूश्या बनाया था, इसके अंदर स्लिप स्टिच जोइट करके, एक चेन लेकर के धागे को काट देंगे, और पीछे इसकी नोट लगा देंगे, और यहाँ पर जो हमने गले पर चेन बनाई है, वो बना देंगे, वो आप जो भी चाहे उस कलर में बना सकते हैं, यहाँ पर रेट धागा लेती हो, और यहाँ पर जो गला है, यहां से हम स्टार्ट करेंगे नेक पर यहीं पर पहले से पहली चेन में डाल करके इस तरह से धागे को स्टार्ट कर देंगे और फिर नेक्स्ट में डालेंगे और स्लिप स्टिच करते जाएंगे इसी तरह से इसे एक एक चेन में आगे- आगे डालते जाएंगे और slip stitch करते जाएंगे और slip stitch थोड़े छे ठीले आज से करेंगे क्योंकि वर्ना नेकपे खीचावाएगा तो एकदम ठीले आज से करनी है हमें खुले आज से इसे इस तरह से यहां पर से धागे को खीच करके काट देगए, तो इस तरह से नेक पे हमारी चेन बन गए, इस धागे को हम नीडल में फिटो करके नोट लगा देगे, और इस एक्स्टर धागे को क्षीच करके काट देगे, दिखिए ट्icias बन करके रेडी हो गया है, वहें गोपाल जी को पे पहले हम पेर डाल देंगे और इसके बाद यह वाला हाथ पहले डाल देंगे और फिर यह वाला हाथ डाल देंगे पहना ने भी कोई दिक्कत नहीं होगी एकदम बड़े आराम से आप इसे पहना सकते हैं बहुत ही प्यारे लगते हैं गोपाल जी दिखी तो आपको एड्रेस केसी लगी वो में कमेंट करके ज़रूर बता ना और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरी चेनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में आई बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि में जफी कोई निया वीडियो डालू तो इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले थेंक यू फर वाचिंग